यूसफ खड़े हुए, चोथा आस्मान, इद्रीस खड़े हुए, प्रोटोकोर, इस्तिक्बाल, पांचवा आस्मान, हारून अलैस्लाम, छटा आस्मान, मुस अलैस्लाम, सारे फरिष्टे, साथवा आस्मान. हेलो फ्रेंग्स, चिरिया काल, अदाब, नमस्ते, वेल्कम बैक टूर चानल, इलाही रियाक्शन, आज अपने चैनल पर ही करा हैं, बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो पर रियाक्शन जिसमें हम रियाक्शन करने वाले हैं, तो तारीक चमील जी के इतने बयान सुने हैं, और हमें इतने पसंद हैं, सच में मतलब वो इतना अच्छा बताते हैं, मुझे सबसे अच्छी बात उनकी ये लगती है, कि उनके हर बयान में एक मेसेज तो जरूर होता है, कि अपने माबाब की इज़त करो, अगर तुम्हें कुछ सुख चाहिए अपनी जिन्दगी में, तुम्हें कयामत के दिन जवाब देना है, तो तुम अपने माबाब की इज़त करो, ये तो उनका हमेशा एक हो रहता है, ये एक्जांपल तो जरूर देते हैं, देखते हैं आज की वीडियो में क्या कुछ खास है, फिर इसके बारे में बात करें, खुदा के बहुत प्यारे बंदे हैं ये, और I think जितनी इबादत की इंपोर्टेंस इन्होंने हमें अपनी वीडियो में समझाई है, वो शायद ही हमने किसी और की वीडियो में समझी होगी, क्योंकि ये हमेशा कहते रहते हैं कि दीन के रस्ते पर चलो इबादत करो, अपने आपको सही रस्ते पर लेकर आओ, जूट मत बोला करो, और कयामत के दिन की तयारी करो, तो बहुत सारी ऐसे इनके मेसेज हैं जो हमारे जहन में हमेशा रहते हैं जब भी हम इनकी वीडियो को देखते हैं, तो चली देखते हैं कि आज के इस टॉपिक क इन आखों से अल्ला को देख लिए, इल्म की अंते, हम अभी तक काइनात का तीन फीसद देख सकें हैं, तीन फीसद, बाकी क्यान current बना है इनन्जियों कि नैंटी-सेवन पर्सेंट अंदीहर 97 फीसद अंधेरा है 3 फीसद रोशन है उसका भी थोड़ा देखा है ज्यादा नहीं देखा और मेरे नभी इसी कुरते तहमद और जूते में यूं गए और सारी काहिनात को चीरते देखते पहले आस्मान पे जा पहुंच मेरे नभी का जिबरील हाथ पकड़ के नहीं ले गए कंदे पे बठा के नहीं ले गए परों पे बठा के नहीं ले गए सिर्फ वहाँ मक्गा से बیत-ल्मक्दस टक बुर्राक इस्तेमाल है जोके असबाव की दुनिया है मौजजधात का जहान नहीं है तो वहाँ सवारी इस्सेमालू जब वहाँ से उपर जाने लगए तो बुर्राक को महा बांदिया सुभान लदी असरा बिअब्दही लेला मिलालमस्जद लहराम इलालमस्जद अकसा अल्लदी बारकना हुलहू लिनुर्यहू मिन आयातिना इन्नहू यहां दो हर्फ हैं असरा और बिअब्दही देखो पहले यह बास सुनो अल्ला आने जाने से पाक अल्ला जमान उ मकान से पाक है लिकन एक आपको मिसाल देता हूँ मेरे एजाज में आपके वीसी साब और यह सारे हजरात बाहर खड़े हुए थे जब किसी को आहमियत दी जाती है तो मेजबान खड़ आता है रिसीव करने के लिए मेरा अल्ला कहरा है अब सुनो मेरा अल्ला कहरा है इसनलए मैं पहले वाज़े टी आएक लेखों आ ने जाने से पाक है लेकन अलिफ और बाक का मतलब है कि मैं अपने हबीब को खुद लेने आया था Allah ने अपनी कुद्रस से उठाया खुद नहीं आया अपनी कुद्रस से उठाया लेकिन प्रोटोकॉल के तौर पर फुरमाया मैं खुद था खुदा खुदमीर मजलिस बूद शबजाई के मनबूद अपनी खुद्रो का भला करे जिसको अल्ला प्रोटोकॉल दे पहला आस्मान आगे आदम अलिएस्लाम खड़े हुए मरहबा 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 दूसरा आस्मान यहिया, जकरिया, इसा खड़े हुए तीसरा आस्मान यूसफ खड़े हुए चौता आस्मान, इद्रीस खड़े हुए, प्रोटोकोल, इस्तिक्बाल, पांचवा आस्मान, हारून अलैस्लाम, छटा आस्मान, मुस अलैस्लाम, सारे फरिष्टे, साथवा आस्मान, इबराहीम अलैस्लाम, सारे नभी कह रहे थे हमारे भाई आगे, हमारे नभी आगे, हमार मैं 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 जब मेरे नभी उपर जा रहे होंगे और आस्मानatus, सबसक्रत हों कियाम मैं, कहुँंदे को तिलावत में, कुई जिक्र में, को तश्मीメं لیکن جب میرے نبی آئے ہوگے تو اللہ نے سارے فرشتوں سے کہو کہ چھڑ دے ساری عبادت آؤ मیرے نبی کا دیدار کرو آج میرے نبی کو دیکھو آج تمہاری عبادت یہی ہے کہ میرے نبی کا دیدار کرو سورے دیویاں کھڑے ہوئے ہیں استقبال کے لئے ساتھوں آسمان سے اوپر اٹھے تو صدرت المنتحہ وہاں جبریل ختم بس کہ یا رسول اللہ इस से आगे जो भी जाएगा जल के राक हो जाए मैं इतना भी उपर चला गया अगर मैं एक बालिश तो पर चला गया तो मैं जल के राक हो जाएँ यानि आगे मेरे पास वीजा कोई नहीं आगे आप जाने आप कर अप जाने उपर से क्या नीचे उतरा जिस पर मेरे नबी को बिठाया गया और आप उपर गए और अल्ला के अर्श के दर्वाजे खुले अर्श जूम रहा है कि आज कोई आ रहा है अर्श पर कदम रखे अर्श खुशी से जूमने लगा और फिर अर्श और अल्ला के दर्मयान ला महदूद नूरानी पर दे मेरे रब ने यूं हटाए और मुस्कुरा के अपने हबीब का इस्तखबाल अस्सलाम अलैक ऐयोहन नभी वरह्मत अल्लाही वर्रकातु तुम्हे वीसी साब सलाम करें है तुम बड़े खुश शुकर को को मुझे वीसी साब ने सलाम किया है मेरा हाल पूछा याद में कि कोई बड़ा चोटे को पूछ ले तो खुश ही होती है आज हैरत की इंतिहा देखो रब काइनात रब काइनात रब समावात वाल अर्द सब्बह लिल्लाह मा फिस समावात वाल अर्द वहुवाल अज्जीज अल्हकीम लहु मुल्क समावात वाल अर्द युह्यी वयुमीत वहुवाला कुली शैन गदीर हुवाल वाल आखिर वाल्दाहिर वाल बातन वहुवा ब कुली शैन अलीम ये अल्ला है कौन सलाम करने लगा है कोई बास्जा नहीं कोई बास्जा नहीं को वजिर याजम नहीं क्या कर असलाम अलैक ऐयहन नभी वरह्मत अल्लाही वबरकातुहू इतना लंबा सलाम बेश कियो यह अल्ला का प्रोटोकॉल है असलाम अलैक ऐयहन नभी वरह्मत अल्लाही वबरकातुहू जिस हस्ती ने इन आँखों से अल्ला को देखा हो उनका इल्म कैसा होगा तो मेरे अजीजों अपने इल्म को ताबे करो नभी के इल्म के ढूंडो जन्दगी के सुराग ढूंडो सीरत मुस्तफा से मिलेंगे अच्छा डॉक्टर बनने से आप अच्छे इनसान नहीं बनोगे एन आटमे पढ़ने से आप अच्छे इनसान नहीं बन सकते सिर्फ कुरान और मेरे नभी की जिन्दगी है जिसको पढ़ोगे तो तुम्हें जिन्दगी का रास्ता मिलेगा क्या बात है यार, मतलब इतनी बढ़िया वीडियो, इतना अच्छा बयान और इतना अच्छा उसके अंदर मैसेच, सबसे लास्ट में उन्होंने बताया कि अच्छे इंसान बनने के लिए तुम्हें एक ही चीज चाहिए और वो है अबादत, मतलब तुम बहुत अच्छे मतलब जैसे उन्होंने पूरा बयान गया, मैं तो एक प्रॉपर इमाजिन कर पारी थी कि कैसा कैसा चल रहा होगा वहाँ पर तो मुझे तो आज का बयान बहुत पसंद आया कुछे थी हमने एक वीडियो की थी जिसमें प्रॉफट मौमबजी के बारे में बहुत अच्छी बाते बताई गें थी ससमें बताया था कि वह greatस man in the history जो है उन्हें कहा नया है तो उस वीडियो के अथर sitting मौमझी के बारे में बहुत अच्छी बाते learn पूरे सीन हमारे आखों के सामने आ रहे थे कि कैसे जो नभी है वो मिलने गए होंगे अल्ला से और अल्ला नोने कितने प्यार से अपने पास बिठाया होगा और बाते की होगी तो वागी में आज की वीडियो बहुत अच्छी दो ठीक है गाई इसके साथ इस वीडियो को यही पर एंट करते हैं आपको पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगिया तो वीडियो को लाइक करना चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है यह वीडियो कैसी लगी और हम मिलेंगे एक नई वीडियो में तब तक के रिए ओके बाई